आवाज़ ठीक है ना? गुड इवनिंग, आप सब लोगों का भव्य स्वागत है। और आज हम लोग अपने एमसीक्यू के सीरीज में ब्रिटिश शासन की स्थापना के दौरान जो प्रशासनिक व्यवस्था बनाई गई थी उसके सीरीज में प्रवेश कर रहे हैं। इसको लेकर हम लोगों का डिस्कशन दो पार्ट्स में बटा हुआ होगा। दस क्वेश्चंस हम आज करेंगे और दस क्वेश्चंस इससे रिलेटेड हमें एक दिन और करना है। तो इनके दस क्वेश्चंस की ओर चलकर देखिए, हम कोशिश यह कर रहे हैं कि उन जगहों पर से क्वेश्चन बनाया जाए जहां से कि कमीशन वाले लगातार क्वेश्चन पूछते रहते हैं और हम उन्हीं बिंदुओं पर आपका आंसर एक्सप्लेन करने के दौरान भी कुछ ऐसी बातें बता सकें कि जहां से कि आपको डायरेक्ट क्वेश्चन मिल जाए। जब क्वेश्चन मिल जाएगा तब हम समझेंगे कि हमारी कोशिश कामयाब है, लेकिन हम इस भरोसे के साथ यह कोशिश कर रहे हैं कि मिल जाना चाहिए। हमारा और आपका भरोसा एक साथ बना रहे तो हम इस बात को लेकर उम्मीद कर सकते हैं कि हम लोग सही दिशा में जा रहे हैं। आप सब लोगों का स्वागत है। श्याम, संजय, मनी, प्रवेश, ऋषिकेश, आप सब लोग जुड़ते जाइए। बहुत लोगों का नाम पीछे चला गया है और अब लोग धीरे धीरे जुड़ने लगे हैं। सब लोगों को नमस्कार और गुड इवनिंग करने के बाद अब मैं आप लोगों को ले चलता हूं आज के पहले क्वेश्चन की ओर। हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि भारत में ईसाई धर्म प्रचार विभाग की स्थापना कब शुरू हुई? ईसाई धर्म प्रचार विभाग की स्थापना कब शुरू हुई, इसका क्वेश्चन आपके सामने में है, आप लोग इसका आंसर करिए। Bhagyapati Vishwakarma good evening, Chandraveer Singh ji नमस्कार, Kiran, Sumit Kumar good evening. Answer आना शुरू हो चुका है। कोई बी बोल रहा है, कोई सी बोल रहा है। आप लोग जल्दी से जल्दी आंसर कर दीजिए। गोलू कुमार सिंह जी नमस्कार। मैं अब आंसर की ओर जा रहा हूं। तो इसका आंसर है 1813 के बाद। कहानी यह है कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने जब भारत में अपनी सत्ता स्थापित किया तो उनकी यह कोशिश थी कि हिंदुस्तान से हमको ट्रेड का लाभ मिले और रेवेन्यू का लाभ मिले, इसलिए वो ईसाई धर्म के प्रचार वगैरह से दूर रहते थे।
1813 के एक्ट के पहले, 1813 में एक चार्टर एक्ट आया है, उसके पहले तक कंपनी के रूल्ड टेरिटरी के अंदर ईसाई मिशनरियों को धर्म के प्रचार की अनुमति नहीं थी। लेकिन पार्लियामेंट ने इस एक्ट के माध्यम से कंपनी को कहा कि आप अगले 20 वर्षों तक शासन चला सकते हैं, लेकिन हमारी कुछ शर्तें हैं, उनमें से एक शर्त यह है, बल्कि कहिए तो ये एक निर्देश है कि इसका पालन करिएगा कि ईसाई धर्म प्रचार की न सिर्फ आप अनुमति देंगे, बल्कि धर्म प्रचार के लिए आप एक धर्म प्रचार विभाग खोलेंगे, स्कॉलास्टिकल डिपार्टमेंट खोलेंगे, और वही डिपार्टमेंट खुला है इस एक्ट के बाद। तो answer is B. Now the next question. यहां पर मैं आपको एक छोटा सा इंफॉर्मेशन और दे देता हूं जो पूछा जा सकता है कि इसके पहले के समय तक ईसाई मिशनरियों के प्रचार प्रसार का सबसे बड़ा केंद्र कौन हुआ करता था? तो बंगाल में ही सेरामपुर नाम की बस्ती है जो कि डेनिश बस्ती हुआ करती थी, वहां पर ईसाई मिशनरियां ज्यादा एक्टिव हुआ करती थी। ठीक है, क्या है सर, एक बार एंशिएंट इंडिया की तरह मॉडर्न इंडिया की टाइमलाइन भी बता दो थ्रू मैप। ठीक है शैलेंद्र बाबू, आपकी बात सर आंखों पर, लेकिन आप पहले मॉडर्न इंडिया के इस प्रोसेस से गुजर जाइए। जब ये प्रक्रिया हमारी पूरी हो जाएगी तो हम आपकी बात के मुताबिक अपनी योजना सेटअप करेंगे। अभी जो हाथ के आगे है वो यही कि ये एमसीक्यू पूरा करें, नंबर एक। नंबर दो, आंसर राइटिंग का जो एक प्रोसेस शुरू किया वो पूरा करें, और नंबर तीन, एंशिएंट इंडिया का जो प्रोसेस शुरू किया है वो पूरा करें। इन तीनों के पश्चात हम आपकी बात को निश्चित तौर पर पॉजिटिवली लेंगे और इसे पूरा करने की कोशिश करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ब्रिटेन में ईस्ट इंडिया कंपनी के मामले में दोहरा प्रशासन की संस्थागत शुरुआत होती है। दोहरा प्रशासन की संस्थागत शुरुआत, आप लोग को ऑप्शन चुनना है, options are already before you, so आप लोग जल्दी से जल्दी आंसर शुरू कर दीजिए। I will wait only for eight to ten seconds और उसके बाद फिर मैं आंसर की ओर चला जाऊंगा। शैलेंद्र धाकर, आपका पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा है, दो तीन बार में दिमाग में बिल्कुल बैठ जाता है। वाह, बहुत बहुत धन्यवाद। तो फिर आप पास करके दिखाइए हमको। यदि पास करके दिखाएंगे तो मैं समझूंगा कि मैंने आपको ठीक पढ़ाया।
अधिकांश लोगों ने आंसर ए किया है, but the answer is C. Answer is C, क्योंकि कुछ लोग बी भी कह रहे हैं। मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूं। इस क्वेश्चन को आप ठीक से पढ़िए। क्वेश्चन क्या कहता है कि ब्रिटेन में ईस्ट इंडिया कंपनी के मामले में दोहरा प्रशासन की संस्थागत शुरुआत कब होती है? तो बहुत सारे लोग ये समझ लेते हैं कि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बंगाल में जो दोहरा शासन लागू किया गया था, ये इस पर क्वेश्चन है, इसीलिए आप लोगों ने ए कर दिया, जो कि निश्चित तौर पे गलत है। ये बंगाल के द्वैध शासन का उदाहरण है। यहाँ क्वेश्चन है कि ब्रिटेन में ईस्ट इंडिया कंपनी के मामले में एक दोहरा प्रशासन शुरू हुआ। दोहरा प्रशासन किनके किनके बीच में? एक तरफ ईस्ट इंडिया कंपनी और दूसरी तरफ ब्रिटिश गवर्नमेंट, इनके बीच में एक दोहरापन है। और इस दोहरापन की शुरुआत कब हो रही है? तो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के रास्ते, जिसमें एक्ट में कहा गया था कि ईस्ट इंडिया कंपनी आगे से इंडिया को लेकर जब कोई पॉलिसी बनाएगी तो वह गवर्नमेंट को इन्फॉर्म करेगी। पर्पस ये था कि ताकि गवर्नमेंट उस समय आपको कंट्रोल कर सके। लेकिन उस तिहत्तर के एक्ट की एक कमी यह थी कि कंट्रोल करने के लिए कोई बॉडी गठित नहीं किया गया था, कोई निकाय नहीं बनाया गया था। इसीलिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने उन्हें प्रायः सूचनाएं नहीं दिया और इसीलिए एक्ट का वो प्रोविजन फंक्शनल नहीं हो पाया। इस कमी को दूर करने के लिए सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट में क्या किया गया, एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन कर दिया गया। अब बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन जब किया गया तब जाकर आंसर सही होगा, क्योंकि इस क्वेश्चन की भाषा को ठीक से पढ़ो। इसमें कहा गया संस्थागत शुरुआत कब हुई। रेगुलेटिंग एक्ट के साथ में कमी क्या थी कि कंट्रोल का आइडिया तो था लेकिन आइडिया को इंस्टीट्यूशनलाइज्ड सपोर्ट नहीं मिला था, जिसकी कमी की पूर्ति हो गई पिट्स इंडिया एक्ट में। तो now you must be clear. तो आंसर इज सी। अब आपको मैं अगले क्वेश्चन की ओर ले चलूं। आप अगला क्वेश्चन देखिए।
देखो, जब मैं आपके सामने क्वेश्चन रखता हूं तो उसमें ये बात हमेशा शामिल है कि ऐसे ऐसे शब्द आपके सामने में आ सकते हैं कि जिन शब्दों में ही तो पूरा का पूरा संसार होता है। जो लोग अनुभवहीन होते हैं वो डिफिकल्ट फैक्ट पूछते हैं, यूपीएससी वाले डिफिकल्ट फैक्ट नहीं पूछते। तो जो अनुभवी होंगे वो आपको वहां पर जाके गलत करने की ओर ले जाएंगे जहां की आप मजबूत हैं। यूपीएससी वाले में ऐसा बहुत होता है कि बाद में लगता है कि धत्ते कि क्या गलती हो गई यार, ये तो जानते ही थे। इस तरह की गलतियां करा करा के ऐसी गलतियों से बचाना ही हमारा पर्पस है। ऐसी गलतियां कर लो, आगे चलकर ऐसी गलतियां कम करोगे तो सिलेक्शन हो जाएगा। निम्नलिखित युग्मों पर विचार करिए। सिविल सर्विसेज के लिए प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत, कैबिनेट व्यवस्था की शुरुआत, royal titles act, public works development, लोक निर्माण विभाग। उपरोक्त युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? Your time begins now and 10 seconds time I will give. चलिए, आप लोगों का आंसर आ चुका है। कोई सी बोल रहा है, कोई डी बोल रहा है, कुछ लोग ए भी बोल रहे हैं। अब कोई बी भी बोल दे तब, ताकि हमको लगे कि सारे के सारे ऑप्शंस आपको पसंद आ रहे हैं। तो चलिए मैं शुरू करता हूं। सिविल सर्विसेज के लिए प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत कब हुई? तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। इंडिया में सिविल सर्विसेज का फाउंडर बोला जाता है कॉर्नवालिस को। उसके बाद फिर आप देखोगे कि 1833 में एक एक्ट आता है जिसके माध्यम से इंडियंस को सिविल सर्विसेज में भागीदारी देने की कोशिश की जाती है, लेकिन इंडियंस को भागीदारी मिलती नहीं है क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी के कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के ही हाथ में अपॉइंटमेंट का सोल अथॉरिटी हुआ करता था। इसके कारण इंडियंस तो डिस्क्रिमिनेशन का शिकार हो ही रहे थे, बहुत सारे अंग्रेज भी जो कि शासन में शामिल होकर भूमिका निभाना चाहते थे उन्हें भी वंचित होना पड़ता था, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी वाले अपॉइंटमेंट में भाई भतीजावाद का रास्ता अपनाते थे, वो नेपोटिज्म की पॉलिसी फॉलो कर रहे थे। इसका विरोध हुआ इंग्लैंड के कॉमन लोगों में और उन्होंने संसद के ऊपर सुधार का दबाव डाला। तो संसद ने अठारह सौ तिरपन में जो एक्ट बनाया, लास्ट चार्टर एक्ट, उसमें कहा गया कि अब से ईस्ट इंडिया कंपनी अपॉइंटमेंट करेगी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के आधार। तो ये कब? 1853 में। कैबिनेट व्यवस्था की शुरुआत, इसको पोर्टफोलियो सिस्टम भी कहते हैं। क्या सिस्टम था शासन का कि गवर्नर जनरल को एक काउंसिल के सहयोग से शासन चलाना होता था। काउंसिल की शुरुआत कब हुई? 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में। सत्रह सौ चौरासी में क्या हुआ? काउंसिल का आकार थोड़ा छोटा कर दिया गया और गवर्नर जनरल को कह दिया गया कि आपके पास में निर्णायक मताधिकार होगा यदि बराबर की वोटिंग हो गई तो। सत्रह सौ तिरानवे तक आते आते क्या हुआ? ये बात हो गई कि गवर्नर जनरल का डिसीजन अंतिम होगा और काउंसिल के लोग सिर्फ एडवाइजरी भूमिका में हो। इसके बाद आप अठारह सौ तिरपन में आकर देखो तो आपको एक बहुत बड़ा अंतर नजर आने को है, वो ये कि गवर्नर जनरल को दो काउंसिल दे दिया गया, एक काउंसिल जो लेजिस्लेटिव मामले में सपोर्ट करेगा और दूसरा जो एग्जीक्यूटिव मामले में सपोर्ट करेगा। लेजिस्लेटिव काउंसिल के रास्ते धीरे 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 इंडिया में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का विकास हुआ है तब, जबकि सरकार के ऊपर इंडियन नेशनल मूवमेंट का दबाव पड़ा और सरकार ने उनके दबाव में आके सुधार का कार्य किया। उसकी चर्चा आगे के दौर में होगी। जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल था उसके अंदर जितने भी सदस्य थे वो सरकार के सभी मामलों में सरकार को सहयोग दिया करते थे, लेकिन इसमें प्रोफेशनलिज्म नहीं होता है, इसमें मास्टरी नहीं आती है, अकाउंटेबिलिटी नहीं होती है। इस समस्या के निराकरण के लिए 1861 के इंडिया काउंसिल एक्ट में यह प्रोविजन किया गया कि अलग-अलग सदस्यों को अलग-अलग विभाग दे दिया जाएगा जिससे संबंधित मामलों का प्रभार वो देखेंगे, ताकि अकाउंटेबिलिटी एंड स्पेशलाइजेशन दोनों आ सके। ये कब आया? 1861 में। रॉयल टाइटल्स एक्ट, जिसके रास्ते से महारानी विक्टोरिया को क्वीन ऑफ इंडिया डिक्लेयर किया गया, यह है 1876 में। और पब्लिक वर्क्स डेवलपमेंट, जिसके माध्यम से रेलवे का निर्माण हुआ, कुछ नहरों का निर्माण वगैरह हुआ, डाक तार वगैरह के विकास में तेजी आई, ये सब कुछ शुरू हुआ है लॉर्ड डलहौजी के काल में बनने वाले पब्लिक डेवलपमेंट वर्क डिपार्टमेंट के रास्ते, पब्लिक वर्क डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के रास्ते। ठीक है, अब देखो कि इसमें कौन सही है, तो ये दोनों गलत हो जाएगा, ये दोनों सही हो जाएगा और इस तरीके से आंसर चला जाएगा सी।
आप लोगों ने जिन्होंने सी दिया है उन सब लोगों को बहुत बहुत बधाई, और जिन्होंने सी नहीं दिया है उन लोगों को शुभकामना। गौरव चंद्रवंशी खुश रहिए। आशीष यादव, अच्छा आप लोग आपस में बात कर रहे हैं। अलका रानी गुड इवनिंग बेटा। Sahil civil services start, okay. और चलिए आप सब लोगों का स्वागत है, सब लोगों को नमस्कार। सब लोग धीरे धीरे जुड़ते जा रहे हैं और कुछ नए बच्चे बच्चियां भी मैं देख पा रहा हूं जो जुड़ रहे हैं। आप सब लोगों के जुड़ने से मुझे बड़ी खुशी मिलती है। इसी तरीके से आप शामिल होते चलिए। मेरा आंसर राइट था, अरे तुम राइट हो जाओगे, सिलेक्शन हो जाएगा, अभी तो शुरुआत हुई है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वेत गदर किससे संबंधित है? What do you mean by this white mutiny? श्वेत गदर किससे संबंधित है? Your time begins now. आपका टेलीग्राम लिंक नहीं मिलता है, आप सिंपल खोज लो ना, Unacademy Rajneesh Raj, Unacademy history by Rajneesh Raj, Unacademy history by Rajneesh Raj मिल जाएगा। The answer is coming. किसी ने कहा बी, किसी ने कहा ए। अभी तक ए और बी में टाई चल रहा है, बी आगे निकलता दिख रहा है, ए भी पीछा कर रहा है। चलिए the time is up now, मैं शुरू करता हूं। तो इसमें क्या कहानी है? इल्बर्ट बिल जब पेश किया गया था तो उसका भी पुरजोर विरोध हुआ था अंग्रेजों की ओर से, लेकिन वहां म्यूटनी नहीं हुआ था, यहां म्यूटनी हुआ था क्योंकि लॉर्ड क्लाइव ने एक रेगुलेशन बनाया था कि अधिकारियों को जो दोहरा भत्ता वगैरह दिया जाता है वो दोहरा भत्ता नहीं दिया जाएगा। ये पहला ऐसा केस है कि जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ उनके गोरे सिपाहियों ने ही विद्रोह कर दिया, इसलिए यह बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट है। बाकी इंग्लैंड में भारतीय स्वशासन के समर्थन में हुआ विद्रोह प्रदर्शन, ऐसा कुछ नहीं है। कपास कृषकों का कर अदायगी से इनकार, ये कुछ नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Answer is A. Warren Hastings के काल में जिला अदालत में कौन सा कानून आपराधिक मुकदमों में लागू होता था? आंसर बताइए आप लोग, थोड़ा जल्दी करिए। You got only ten seconds to reply.
ज़्यादातर लोग ए बोल रहे हैं, हालांकि कुछ लोग बी भी बोल रहे हैं। अब बी और ए में मुकाबला एकदम जोरदार चल रहा है, टक्कर का हो रहा है। बी आगे निकलता हुआ दिख रहा है मुझे। चलिए, अच्छा, लेकिन ए वाले लोग भी कुछ कम नहीं है, लगता है कि एकदम कांटे का मुकाबला चल रहा है। चलिए शुरू करते हैं। Warren Hastings के काल में जिला अदालत में कौन सा आपराधिक मुकदमा लागू होता था? तो इसमें गौर करने लायक है, देखिए कॉन्सेप्ट समझिए तो आंसर निकल के आ जाएगा। ब्रिटिश कानून जैसी कोई बात अभी नहीं शुरू हुई है, और देखेंगे कि अंग्रेजों का कानून लागू भी हुआ था कब, तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत ये बात कही गई थी कि सुप्रीम कोर्ट ब्रिटिश लॉ के मुताबिक कार्य करेगा। सुप्रीम कोर्ट, तो यहां पर ध्यान देने लायक बात है कि सुप्रीम कोर्ट का कॉन्सेप्ट यदि समझते हो तो सुप्रीम कोर्ट कहाँ काम कर रहा था? तो काम कर रहा था वो कलकत्ता में, मद्रास में, बॉम्बे में, तीनों जगह सुप्रीम कोर्ट का गठन हुआ था। यहां पर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जिला अदालत में, तो ये सुप्रीम कोर्ट का कोर्ट नहीं है ना, ये जिला अदालत है। Supreme Court will follow the British law, not the district court. तो ये अपने आप में कट जाता है। उसके बाद तब अगला मामला ये निकल कर आता है कि हिंदू पर हिंदू और मुस्लिम पर मुस्लिम, ये संभव ही नहीं है। ये सिविल लॉ में होता है। जब सिविल लॉ से संबंधित मुकदमा हो तो ये बातें लागू होती है कि हिंदू के उत्तराधिकार का नियम उनकी रीति और रिवाज के मुताबिक होगा, मुसलमान के उत्तराधिकार के नियम उनकी रीति और रिवाज के मुताबिक होगा। लेकिन हत्या हुई है तो मुसलमान को इस्लाम के मुताबिक सजा और हिंदू को हिंदू धर्म और परंपरा के मुताबिक सजा, ऐसी बात नहीं है। क्रिमिनल लॉ एक ही जैसा हुआ करता था, मध्यकाल में भी एक जैसा ही हुआ करता था, प्राचीन काल में भी एक ही जैसा हुआ करता था, तो ब्रिटिश काल में भी एक ही जैसा चला। और अभी उन्होंने अंग्रेज कानून लागू नहीं किया था, सुप्रीम कोर्ट के अलावा हर जगह उन्होंने वही क्रिमिनल लॉ लागू किया था जो मध्यकाल से चल रहा था। मध्यकाल में क्या चल रहा था? तो मध्यकाल में चल रहा था कि मुस्लिम कानून ही लागू हो। यदि सिविल लॉ से संबंधित मुकदमा है तो हिंदू पर हिंदू का, मुस्लिम पर मुस्लिम का, और यदि हिंदू बनाम मुस्लिम का है तो, तो मुस्लिम का प्रेफरेंस मुस्लिम लॉ को दिया जाता था। इसी तरीके से कि यदि कोई ऐसा केस है जो सिविल लॉ का है लेकिन केस है हिंदू वर्सेस मुस्लिम के बीच का, तो मुस्लिम लॉ को प्रेफरेंस मिलता था। क्लियर हो गया? अब क्या है? यस सर, इसलिए हम गलत आंसर कर देते हैं। कोई बात नहीं बेटा। तो ये बात समझो कि हिंदू कानून के लागू होने का आधार नहीं है, क्योंकि मध्यकाल के बाद ब्रिटिश आए हैं, मुगलों का काल था उसके पहले, तुर्कों का काल था उसके पहले, तो उस समय क्रिमिनल लॉ में मुस्लिम लॉ स्टैब्लिश हो चुका तो, तो हिंदू लॉ का विकल्प अपने आप चला जाएगा। और क्रिमिनल लॉ हिंदू पर हिंदू का, मुस्लिम का मुस्लिम, मुस्लिम पर मुस्लिम का, ये हो ही नहीं सकता। ये सामान्य समझ यदि ठीक रहे तो आंसर निकल के आ जाएगा। ठीक है, मैं ये सिर्फ और सिर्फ नहीं चाहता कि तुमको बता दूं कि देखो ये क्वेश्चन था, ये आंसर है। समझ यदि आपकी बन गई तो you can derive the answer. और डिराइवेशन के लिए मैं आपको एक मिनट और इसी पर रोक दूंगा कि आंसर डिराइव वही कर सकता है जिसके पास में अपना एक नॉलेज बेस भी है, और नॉलेज बेस ही कहता है कि सुप्रीम कोर्ट के अलावा कहीं भी ब्रिटिश कानून लागू नहीं हुआ था। ये ऑप्शन नहीं होगा करेक्ट, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के बारे में पूछा गया है, कट गया। दूसरा, यही अंडरस्टैंडिंग बेस्ड डेराइवेशन है कि हिंदू पर हिंदू का, मुस्लिम पर मुस्लिम का, ये तो सिविल लॉ में होता है, ये क्वेश्चन कह रहा है आपराधिक कानून का, तो ये तो हो ही नहीं सकता। तो ये दोनों कट गए। अब आंसर या तो मुस्लिम लॉ होगा या तो हिंदू लॉ होगा। और तब हमको ये देखना है कि आखिर किसकी संभावना ज्यादा है। यदि तुम नहीं भी जानते हो तो तुम अनुमान लगाओ किसकी संभावना ज्यादा है। तो मध्यकाल की पृष्ठभूमि में अंग्रेजों के शासन की शुरुआत हुई है, तो इसकी संभावना ही ज्यादा है। तो आंसर इज बी. फैक्चुअली तुम नहीं भी जानते हो तो भी तुम डिराइव कर सकते हो, फैक्चुअली तो ये भी सही है, है ना? मेरा सही हो गया, चलिए बहुत बढ़िया। Bhagyavati Vishwakarma, like and share कर दो सभी लोग। हाँ ये देखो, लाइक एंड शेयर करना चाहिए सभी लोगों को, बिल्कुल शेयर करिए और लाइक करिए ताकि ये बात और भी लोगों तक पहुंचे। अच्छा काम यदि कोई करे तो उस काम को आगे बढ़ाने की ज़रूरत होती है, तभी वो अच्छा काम सरवाइव करता है, अच्छा काम ग्रो करता है। और जब कोई चीज़ ग्रो करेगा तभी आप उसके लाभान्वित हो, लाभार्थी होंगे ना, आप उसके लाभार्थी तभी होंगे। एक थिंकिंग पैटर्न है कि इंसान सिर्फ और सिर्फ वनस्पति के दाने की सोचता है कि वो दाना मेरे हिस्से में आ गया, मैंने उसको खाया, मेरा पेट भर गया। एक दूसरा थिंकिंग पैटर्न होता है जो सोचता है कि ये वनस्पतियां लहलहाती रहनी चाहिए, ये हरे हरे पौधे ऐसे ही हरियाली में बने रहने चाहिए और इसके लिए मुझे अपनी भूमिका निभानी चाहिए, क्योंकि यदि वनस्पतियों की हरियाली रहेगी तभी तो मेरा भी पेट भरेगा। यही ज्ञान है गीता का। कृष्ण ने अर्जुन को कहा था कि मानव और ऋषि के बीच में असल अंतर यही है। इसका मतलब है कि मानव माने सामान्य और ऋषि माने अच्छा मानव। अच्छा मानव वनस्पति की सोचता है और सामान्य मानव सिर्फ अन्न के दाने की सोचता है। और यहीं से निकला है थोरो का सिद्धांत। थोरो का सिद्धांत जो कहता है सबकी भलाई में ही अपनी भलाई होती है। और गांधी के ऊपर गीता और थोरो दोनों का असर है। और गांधी का विचार यहीं से निकला है जिसमें वो कहते हैं सर्वोदय, सबके उदय में ही हमारा भी उदय होगा। गांधी ने बेसिकली सर्वोदय का जो सिद्धांत विकसित किया है वो थोरो पर ही तो आधारित है। समझ गए? अब देखो ये बात तो आपकी हो गई, अब आगे बढ़ो। अगला क्वेश्चन है 1773 में विधि के संहिताकरण की शुरुआत हुई, कोडिफिकेशन ऑफ द लॉ की शुरुआत हुई। कॉर्नवालिस ने भूमि संग्रहण के लिए, भूमि राजस्व संग्रहण के लिए, भूमि राजस्व रेवेन्यू के संग्रहण के लिए, भूमि राजस्व के संग्रहण के लिए 1% कमीशन की शुरुआत किया। कंपनी ने कॉर्नवालिस के बहुआयामी योगदानों के लिए आजीवन पेंशन दिया। कॉर्नवालिस ने नियत समय पर कर वसूलने के लिए सनसेट थियरी की शुरुआत किया। उपयुक्त कथनों में से कौन से कथन सही नहीं है? तो चल के देखेंगे। आप पहले अपना आंसर दीजिए, पहले आप अपना आंसर दीजिए। बी आंसर आना शुरू हो चुका है। ए, किसने बी दिया था उसने फिर मिटा दिया। ओके, मे बी कि धोखे से लग गया होगा। अभी ए और सी के बीच मुकाबला चल रहा है, बी का भी प्रवेश हो चुका है लेकिन ए आगे निकल रहा है। सी ए बी, नंबर 3 पे बी है। चलिए मैं अब शुरू करता हूं आंसर देना। आप लोगों का आंसर आ चुका है। 1773 में विधि के संहिताकरण की शुरुआत हुई, ये एक गलत बयान है। कोडिफिकेशन ऑफ द लॉ की शुरुआत होती है 1833 के चार्टर एक्ट के माध्यम से।
लॉ कमीशन का गठन किया गया था under the leadership of Lord Macaulay, और उन्हीं को यह दायित्व दिया गया था कि आप विधि के संहिताकरण की शुरुआत करेंगे। उसके बाद फिर सेकेंड लॉ कमीशन बनाया गया अठारह सौ तिरपन में। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद फिर विधि के संहिताकरण की प्रक्रिया में तेजी आ गई। उसी के आधार पर देखिएगा कि IPC, CPC, CrPC, contract act, evidence act, ये सब के सब कोडिफाई कर दिए गए। इस कोडिफिकेशन की शुरुआत 1833 के पहले नहीं हुई थी, ये तो गलत हो गया। उसके बाद क्या है, कॉर्नवालिस ने भूमि के संग्रहण के लिए एक प्रतिशत कमीशन की शुरुआत किया था, ये सही बयान है। कॉर्नवालिस के पहले तक अधिकारियों का पेमेंट बहुत कम होता था और वो रिश्वत से काम चलाते थे, व्यापार से आमदनी करते थे, उपहार वगैरह धड़ल्ले से लेते थे। ये बेसिकली एक प्रकार का रिश्वत था। कॉर्नवालिस ने इसको रोक दिया स्ट्रिक्टली, व्यापारी और प्रशासक दोनों अलग हैं और प्रशासक उपहार नहीं लेंगे। तब उनकी आमदनी कम हो गई, कम होगी आमदनी तो कैसे काम करेंगे? कहा गया कि आमदनी कम है तो भी काम कर सकते हैं, शर्त यह है कि उनके पेमेंट में वृद्धि कर दी जाए और दूसरी बात कि उनको इंसेंटिव दे दिया जाए रेवेन्यू की वसूली के लिए। यदि रेवेन्यू की वसूली करेंगे तो उसमें से एक परसेंट का कमीशन मिलेगा। कम से कम वो गैर वाजिब तरीके से पैसा कमाने का प्रयास नहीं करेंगे और व्यापार और प्रशासन के बीच में वो कोई मिक्स नहीं करेंगे। इस तरीके की बात शुरू हुई। तो ये वाली बात सही है। कॉर्नवालिस ने कंपनी के बहु कॉर्नवालिस कंपनी ने कॉर्नवालिस के बहुआयामी योगदानों के लिए उसे आजीवन पेंशन दिया। कई तरह का योगदान दिया है कॉर्नवालिस ने। इसी ने मैसूर को जीता था, जिसके आधार पर मैसूर को निर्णायक रूप से कमजोर कर दिया गया था। इसी के काल में प्रशासनिक ढांचा ठीक से कंसोलिडेट किया जा सका। कहा जाता है कि इंपीरियल सिविल सर्विसेज का फाउंडर यही था। इसी के काल में परमानेंट सेटलमेंट एंड जमींदारी सिस्टम लागू हुआ, जिसके बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट को रेगुलर रेवेन्यू मिलने लगा। इसके काल में ट्रेड एंड एडमिनिस्ट्रेशन को सेपरेट करके ट्रेड को भी लाभदायक स्थिति में ला दिया गया। कहा जाता है कि एक व्यापारिक कंपनी को राज्य के रूप में तब्दील करने में इसका योगदान बड़ी निर्णायक था, इसीलिए इसको पेंशन दिया गया था। पहली दफा इसी को पेंशन दिया गया था। उसके बाद कॉर्नवालिस ने नियत समय पर कर वसूलने के लिए सनसेट के सिद्धांत की शुरुआत किया था, यह भी सही है, जिसका मतलब होता है कि सरकार के द्वारा तय की गई अंतिम तिथि तक आपने यदि रेवेन्यू का भुगतान नहीं किया तो फिर क्या होगा? तो होगा ये कि आपकी जमींदारी कन्फिस्केट कर ली जाएगी, उसका अधिग्रहण कर लिया जाएगा और उसकी नीलामी चढ़ा दी जाएगी। नीलामी पे फिर बोली लगेगी और बोली में ज़्यादा बोली लगाने वाले को जमींदारी दे दी जाएगी। इसी रास्ते आगे चलकर दूरवासी जमींदारों का एक वर्ग उभर कर आया था, एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स का एक वर्ग उभर कर आया।
तो ये सही है। ये वो सिद्धांत है कि जिसको बाद में कौन आ, आप रैयतवारी में और महालवारी में भी लागू करते हुए देखेंगे। तो इनमें से कौन सही नहीं है? तो ये तो सही नहीं है, ये सही है, ये सही है, ये सही है। ओह अरे इसमें तो एक लोचा है भाई, कौन सही नहीं है के मुताबिक तो ऑप्शन ही नहीं गढ़ा गया है, कौन सही है के मुताबिक ऑप्शन कर दिया गया है। तो माफ़ करिए आप लोग, इस मामले में थोड़ी सी गलती हो गई है। मैंने जो सोच कर आंसर दिया था, मुझे लगता है कि टेक्निकल टीम ने कुछ जो टाइपिंग के दौरान ऐसी गलती कर दिया जिस गलती के कारण दिक्कत हो गई है। आई थिंक क्वेश्चन होना चाहिए था कौन सही है, क्वेश्चन यही होना चाहिए था कौन सही है। ये नहीं शब्द एडिशनल जुड़ गया है क्वेश्चन में, ये एडिशनल जोड़ के कारण दिक्कत कर दिया। आप लोग इस बात को समझ सकते हैं, टाइपिंग वाले ने गलती किया और मैं जब देख रहा था तो मेरी दृष्टि भी नहीं गई। I accept my mistake. खैर कोई बात नहीं, आपको जानकारी मिल गई और मुझे लेसन मिल गया कि मैं इस तरह के चीज़ों में और ज़्यादा अलर्ट रहा करूं ताकि कोई ऐसी गलती ना हो। चलिए ठीक है, अगला पॉइंट क्या है? निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। अनेक बिंदुओं पर कॉर्नवालिस का प्रशासनिक सुधार Warren Hastings के प्रयासों का ही परिमार्जन एवं व्यवस्थित निर्धारण था। परिमार्जन का मतलब उसको और ज़्यादा मेच्योर रूप में और प्यूरिफाइड रूप में और अधिक एडवांस रूप में लागू करना। व्यवस्थित कर देना माने उसको कंसोलिडेट कर देना। अनेक बिंदुओं पर कॉर्नवालिस का प्रशासनिक सुधार Warren Hastings के प्रयासों का ही परिमार्जन और व्यवस्थित निर्धारण था। उसके बाद Warren Hastings ने प्रशासन के लिए कोड ऑफ कंडक्ट की शुरुआत किया। इसके बाद कॉर्नवालिस का प्रशासनिक गठन शक्ति के पृथक्करण पर आधारित था। कॉर्नवालिस भारतीय की योग्यता में विश्वास रखते हुए प्रशासन का ढांचा गढ़ा। फिर उसमें यही है कि उपयुक्त कथनों में से कौन से कथन सही नहीं है। तो कौन सा कथन सही नहीं है, आप लोग इसको पढ़िए, आंसर करिए।
आंसर देना शुरू भी कर दिया लोगों ने, ये बता रहे हैं। आप लोग आंसर दीजिए, मैं हट जाता हूं इधर। तत्काल आपने आंसर देना शुरू कर दिया है और मैं इस मौके का लाभ उठाकर पानी पी लेता हूं। और अच्छी बात यह है कि आप लोग के ऑप्शंस में से सी बी डी ए सब आ रहा है। मिस्टर परफेक्ट, बात तो तुम ठीक कर रहे हो। चलिए मैं आंसर करता हूं। अनेक बिंदुओं पर कॉर्नवालिस का प्रशासनिक सुधार Warren Hastings के प्रयासों का ही परिमार्जन एवं व्यवस्थित निर्धारण है। ये लाइन थोड़ा सा कॉम्प्रिहेंसिव है, इंक्लूसिव स्टेटमेंट है, लेकिन फिर भी सामान्य समझ वाला स्टेटमेंट है। इसके ऊपर यूपीएससी वाले आपसे मेंस में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और ये बात सही है कि Warren Hastings ही पहला वो आदमी था जिसने एडमिनिस्ट्रेशन के क्षेत्र में बहुत सारे सुधार के प्रयास की शुरुआत किया था, उसको कंसोलिडेट किया, उसको मैच्योर स्टेज तक पहुंचा दिया लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। Warren Hastings का पीरियड ट्रायल एंड एरर का पीरियड माना जाता है और कॉर्नवालिस का पीरियड कंसोलिडेशन एंड परफेक्शन के साथ में इंस्टीट्यूशनलाइजेशन का पीरियड माना जाता है। तो मैं इसे सही मान लेता हूं। Warren Hastings ने प्रशासन के लिए कोड ऑफ कंडक्ट की शुरुआत किया था, ये बात गलत है। कोड ऑफ कंडक्ट की शुरुआत किया था लॉर्ड कॉर्नवालिस ने और इसी के तहत कहा गया था कि प्रशासक व्यापार नहीं करेंगे और प्रशासक उपहार नहीं लेंगे। आचरण की संहिता प्रशासकों के लिए तय किया था और इसीलिए कहा जाता है कि वो बेसिकली इंपीरियल सिविल सर्विसेज को ढांचागत रूप देने वाला मूल आदमी था। क्या है न्यू स्टेटस? नमस्कार गुरुजी, आपकी एक ईयर ओल्ड मॉडर्न इंडिया की वीडियो देखी और मुझे गुजरात पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्जाम में डायरेक्ट 25 मार्क्स का बेनिफिट हुआ एंड मेंस में 30 प्लस मार्क्स का काम आया। Thank you so much sir, thank you so much बेटा, thank you so much, God bless you. और अभी कल ही मुझे इस तरह की खबर मिली कि हम अपना एक क्लास का स्टूडेंट है जो पंजाब पीसीएस में ट्वेल्थ रैंक लाया है। और आपको ये मालूम हो कि आपके साथ में इस session में कई सारे ऐसे लोग भी शामिल हैं जो लोग कि ऑलरेडी यूपीएससी पास कर चुके हैं। दीपक आर्यन उसमें से एक है, राजीव सिंह उनमें से है, बिहार पीसीएस का फर्स्ट रैंकर श्रेयांश आपका ये session देख रहा होता है। ऐसे कई सारे लोग हैं जो आपके session को देख रहे होते हैं। और पीटी वाले session के कंपैरिजन में जो दूसरा session आता है मेंस वाला, मेंस के आंसर राइटिंग वाले में वो रेगुलर हैं, हर दिन देखते हैं।
तो आप लोग समझिए कि जो लोग ऑलरेडी सिलेक्शन पा चुके हैं वो लोग भी रेगुलर देख रहे हैं। आप लोगों को भी इसके बारे में एक सिंसियरिटी शो करनी है, और सिंसियरिटी ये कि मेंस वाले में आंसर राइटिंग का काम शुरू कर दीजिए। और कई लोग लिंक मांग रहे हैं टेलीग्राम के चैनल का, तो टेलीग्राम के चैनल का लिंक आप लोग में से कोई दे दीजिए दे दीजिए। आगे मैं कल से एक काम करूंगा कि टेलीग्राम के चैनल का लिंक मैं इसमें ऑलरेडी पेस्ट करवा दूंगा, तो आप लोग देखकर इसको फॉलो कर लीजिएगा। वैसे मैंने बताया है कि वो Unacademy Rajneesh Raj, Unacademy history by Rajneesh Raj इस नाम से आएगा। चलिए, ये गलत हो गया। फिर कॉर्नवालिस का प्रशासनिक गठन शक्ति के पृथक्करण पर आधारित है, ये सही है, क्योंकि कॉर्नवालिस ने रेवेन्यू कलेक्टर और जज दोनों के राइट को सेपरेट कर दिया। पहले ये दोनों एक ही व्यक्ति में हुआ करते थे, अब उनको सेपरेट कर दिया। इसके बाद फिर क्या है कि कॉर्नवालिस भारतीय की योग्यता में विश्वास करते हुए प्रशासन का ढांचा गढ़ा, जो कि एकदम ब्लफ है। वो कहता है कि भारतीय लोग ना तो योग्य हैं ना तो ईमानदार हैं, इसीलिए उसी ने पहली दफा भारत में शासन के ढांचा का नस्लवादी स्वरूप इंस्टीट्यूशनल तरीके से इंट्रोड्यूस किया था। इंस्टीट्यूशनल तरीके से नस्लवाद को स्थापित करने वाला व्यक्ति कॉर्नवालिस ही था, इसलिए ये बात गलत है। तो इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन सही नहीं में आंसर आएगा सी, दो और चार। दो दिन में हिस्ट्री खत्म करना है, कैसे करें एग्जाम? अभी दो दिन में हिस्ट्री खत्म करने के बारे में सीक्रेट नहीं बताऊंगा, अभी मैं इस काम के लिए आया हूं, पहले यही काम करूंगा। उसके लिए मैं एक दिन किसी और दिन एक नॉर्मल डिस्कशन के लिए जनरल बातों पे बात करने के लिए आऊंगा, तब उस दिन आपके साथ ये बातें होगी। अभी आगे बढ़िए। फिर क्वेश्चन नंबर एट, इसने प्राच्य स्वेच्छाचारिता में अंग्रेजी स्वतंत्रता की भावना भर दी। यह वक्तव्य किस गवर्नर जनरल की कलकत्ता स्थित प्रतिमा पर खुदा हो? आप लोग बताइए, आंसर करिए फटाफट।
आंसर आपका आ रहा है क्या है? अबीर परसर सर हिस्ट्री के लिए India ancient past by R S Sharma and medieval India के लिए सतीश चंद्रा बेस्ट है क्या? अच्छी किताब है, दोनों बड़े हिस्टोरियन रहे हैं, लेकिन दोनों मार्क्सिस्ट स्कूल ऑफ थॉट को बिलोंग करते हैं, दोनों का देहांत हो चुका है, कई तरह के नए शोध आए हैं, उनका कवरेज नहीं मिलेगा और मार्क्सिस्ट प्रेजुडिस मिलेगा। इन दोनों को यदि आप किसी और माध्यम से रिजॉल्व कर सकें तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि बहुत विद्वान आदमी थे वो और उनकी किताब बहुत अच्छी थी। और पिछली सरकारों के समय में उनकी किताब को यूपीएससी की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों ने समझिए कि मेन सोर्स बुक बना के रखा था। सरकार बदली है, लोगों की सोच भी बदली है, कमीशन वाले लोग जो बैठे हुए हैं उनकी भी समझ कुछ खास तरह की है। तो इन सब के मद्देनज़र अब मैं इन दोनों को बेस्ट तो नहीं बोलूँगा। सर इंग्लिश में बता दीजिए क्वेश्चन को। प्राच्य स्वेच्छाचारिता मीन्स ओरिएंटल डिस्पोटिज्म। ओरिएंटल डिस्पोटिज्म के अंतर्गत उसने वेस्टर्न लिबर्टी को इन्फ्यूज कर दिया। किसके बारे में कहा जाता है कि ही infuse the idea of western liberty in the oriental despotism. ये बात किसके किसकी मूर्ति के ऊपर इंस्क्राइब की गई है? कोई गवर्नर जनरल है जिसके आ, जिसकी मूर्ति के ऊपर, जिसके स्कल्पचर के ऊपर ये इंस्क्राइब किया गया है। Then who is the man? चलिए, the answer is Lord William Bentinck. और किसने ये बयान दिया था? ये बयान दिया था लॉर्ड मैकाले ने। लॉर्ड मैकाले के बयान को ही इसमें इन, इंस्क्राइब किया गया है। इसे अंग्रेज लोग कई दफा कहते हैं मॉडर्न इंडिया का ये शिल्पकार था, मॉडर्न इंडिया का मेकर था। अब था कि नहीं था मैं उसकी बात अभी नहीं बताऊंगा। इसको कई लोग भारत में आने वाला पहला यूटिलिटेरियन गवर्नर जनरल कहते हैं। ये आदमी भारत में आने वाले गवर्नर जनरलों में पहला गवर्नर जनरल है। ये एक सच है, ये फर्स्ट इंडियन गवर्नर, सॉरी माफ करिए, first governor general of India है, क्योंकि 1833 के एक्ट के मुताबिक पहली दफा यह प्रावधान किया गया कि गवर्नर जनरल अब पूरे हिंदुस्तान के लिए लॉ मेकिंग का काम करेगा। उसके पहले मद्रास का गवर्नर अपने यहाँ का लॉ बनाता था, बम्बई का गवर्नर अपने यहाँ का लॉ बनाता था, और बंगाल का गवर्नर जो कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कहलाता था वह बंगाल का लॉ बनाता था। अब गवर्नर जनरल पूरे हिंदुस्तान का लॉ बनाने लगा, इसलिए अब वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कहलाने लगा।
अगला पॉइंट यह है कि इसको यूटिलिटेरियन कहा जाता है। इसके समय में कई प्रकार के सामाजिक सुधार के काम हुए। इसके समय में पहली दफा ब्रिटिश एजुकेशन को गवर्नमेंट ने अपनी ऑफिशियल मान्यता देकर उस दिशा में काम करना शुरू किया। इसके समय में विधि के संहिताकरण की शुरुआत हो गई। इसके समय में हिंदुस्तान के लोगों को प्रशासन में भागीदारी दी जाएगी, इस तरह का कानून बन गया। इसके समय में इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म का विकास इंडिया में हो रहा है, फाइनेंशियल कैपिटलिज्म की शुरुआत हो रही है। तो lots of things are there कि जिसके आधार पर लोग लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में लिखते हैं तो कह देते हैं कि अरे वो तो यूटिलिटेरियन था, वो तो इंडिया के मॉडर्निज्म का एक प्रकार का शिल्पकार था, आदि आदि। लेकिन अभी मैं उसके होने ना होने के डिबेट में आपको नहीं ले जाऊंगा। एलन बरो है कि जिसके काल में दास प्रथा की समाप्ति हुई है, डलहौजी के काल में तो बहुत कुछ हुआ है। आज से मैंने ये प्लान किया है कि मैं आठ के बजाय दस में से दस क्वेश्चन आज ही खत्म करा दिया करूंगा। मैंने आप लोगों को कहा था कि आप लोग कमेंट बॉक्स में बताया करिए, लेकिन आपने कमेंट बॉक्स में बताया नहीं, तो मैंने उस आइडिया को ही ड्रॉप कर दिया। अब मैं दस में से दसों क्वेश्चन का आंसर आज ही बता दिया करूंगा। चार्टर एक्ट 1833 की धारा 87 किससे संबंधित है? चार्टर एक्ट एटीन थर्टी थ्री की धारा 87 किससे संबंधित है? बहुत महत्वपूर्ण है, आप लोग बताइए फटाफट। मिस्टर परफेक्ट, आपने क्या बताया? सी। और बोलिए, या कि परफेक्ट साहब ने जो बताया है वो पिछले क्वेश्चन का आंसर बताया? आंसर आना शुरू हो गया ए, ज़्यादातर लोगों ने बी, अच्छा नहीं, ज़्यादातर लोगों ने नहीं, कुछ लोगों ने बी कहा है, ए ही अभी भी आगे चल रहा है। कुछ लोग सी भी बोल रहे हैं, कुछ लोग डी भी बोल रहे हैं, यही अच्छी बात है। ऑल इंक्लूसिव है, ऑल इनकम्पासिंग है, कोई एक ऑप्शन तक सब लोग सीमित नहीं हैं। किरण, सुमित कुमार, मयंक कुमार, कृष्णा कुमार, अवरेंद्र, मोहित, परवेज, साहिल, मनी, विजय शंकर, प्रतिभा, सब लोगों के आंसर आ चुके हैं। रौनक पटेल सर, पॉसिबल हो सके तो प्लीज़ आप एंशिएंट हिस्ट्री का यूट्यूब पे कोर्स लेना, बिकॉज आपसे हिस्ट्री पढ़ने से हिस्ट्री में थिंकिंग का तरीका बदल देता है। थैंक यू बेटा। अभी मैंने कहा कि एंशिएंट हिस्ट्री के लिए मैं एक सीरीज चला रहा हूँ Unacademy के ही इसी चैनल पे, आर्टिकुलेट पे ही एक क्लास हो चुका है। अगले सप्ताह फिर आएगा जिसमें कि कई सारे टॉपिक्स कवर करूंगा। फिर धीरे धीरे मतलब चार सेशंस लूंगा, चार सेशंस में ancient and early medieval Indian history का आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग पूरा कर दूंगा।
आप लोग उसको फॉलो करते रहिएगा। आंसर इज डी, क्योंकि इसमें यह बात कही गई थी कि भारतीय लोगों को प्रशासन में भागीदारी नहीं मिल रही है कॉर्नवालिस के एक्ट के कारण। अब हम ये चाहते हैं कि शासन की नियुक्तियों में किसी प्रकार का भेद न हो, और उसके लिए एक बात कही गई कि धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, लिंग के आधार पर, जन्म स्थान के आधार पर, कोई भी आधार पर, जो कुल मिलाकर आप कह सकते हो कि आर्टिकल 14 जो आपका आज का है, उस आर्टिकल 14 की पृष्ठभूमि आपको यहाँ नजर आएगी 1833 में। बट अनफॉर्चुनेटली ये प्रावधान सिर्फ और सिर्फ कानूनी किताब में ही रह गया, क्योंकि इस समय तक ईस्ट इंडिया कंपनी वाले को ही अपनी मर्जी से व्यक्ति के चयन का अधिकार था। वो काबिल है कि नहीं है इसका निर्णय कंपनी वाले खुद करते थे। पहले वो कहते थे कि हम इंडियन की नियुक्ति नहीं करेंगे, अब कहते हैं कि इंडियन की नियुक्ति करेंगे यदि वो काबिल होंगे तो, और नियुक्ति नहीं किया ये कहते हुए काबिल नहीं है, जब मिल जाएंगे काबिल तो नियुक्ति कर दूंगा। तो क्या अंतर हुआ? पहले वो कहते थे कि नियुक्ति नहीं करूंगा तुम लोगों की, अब कहते हैं करूंगा, काबिल आदमी मिलोगे तो करूंगा, लेकिन किया नहीं। और इसी बैकग्राउंड में अठारह सौ तिरपन वाला वो चार्टर एक्ट याद करिए जिसमें कहा गया कि अब प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत होगी, और जब प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत हुई तब भारतीय लोग भी फॉर्म भरने लगे, तो उनको किस तरीके से रोका जाए इसका उपाय आगे किया गया। उन उपायों की चर्चा बाद में करेंगे। अब देखोगे कि आंसर इज डी हो गया। And the last question is this. ये असर्शन रीजनिंग आधारित क्वेश्चन है। इसमें क्या होता है कि एक स्टेटमेंट दिया जाता है जिसको असर्शन कहते हैं, मैंने वक्तव्य, और दूसरा दिया जाता है वो भी एक स्टेटमेंट ही होता है, लेकिन वो रीजन के साथ जोड़ दिया गया है कि यदि पहली बात जो कही गई है उसके होने के लिए दूसरा वाला बयान जिम्मेदार है तो हम मानेंगे कि पहला असर्शन है, दूसरा रीजन है। यदि स्टेटमेंट पहला भी सही और दूसरा भी सही, लेकिन पहले और दूसरे के बीच में कोई लिंक नहीं है, दूसरा पहले के होने का कारण नहीं है, तो क्या होगा? हम कह देंगे ए भी सही आर भी सही। इसमें देखिएगा कि ए और आर होता है, ए और आर, असर्शन एंड रीजनिंग, तो कह देंगे ए सही आर सही, लेकिन यदि आर ए की व्याख्या करता है, आर के कारण ए हुआ है, तो आंसर जाएगा ए। यदि ए भी सही आर भी सही, लेकिन आर ए की व्याख्या नहीं करता है, आंसर होगा बी। और यदि ए सही आर गलत, तो आंसर होगा सी। और यदि ए गलत आर सही, तब आंसर होगा डी।
इसमें ए बी सी डी वाले के लिए आपको थोड़ा सा मगजमारी करके ध्यान बिठा के इसको समझ लेना चाहिए, क्योंकि यदि एग्जामिनेशन हॉल में अचानक ऐसा क्वेश्चन आएगा और आता ही है और आपने कभी इस पर प्रैक्टिस नहीं किया है, आपका आठ दस मिनट का टाइम एक्स्ट्रा चला जाएगा और ये दस मिनट एक्स्ट्रा आपके एक दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा ठीक करने की संभावना को मार देगा। इससे बचने के लिए आपको घर में बैठकर प्रैक्टिस कर लेना चाहिए। मैंने जानबूझ के ये क्वेश्चन दे दिया, लास्ट क्वेश्चन यही है आपका। फिर से बता देता हूं, शांत होकर सुनिएगा। दो स्टेटमेंट्स हैं, स्टेटमेंट के सामने में ऐसे ही हेडिंग दिया जाता है, इसे कथन कहते हैं, इसे कारण कहते हैं, यानी एसर्शन और रीजनिंग। इसमें ऑप्शंस कैसे गढ़े जाते हैं, यदि कथन ए और आर दोनों सही हैं तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण है तो माना जाएगा कि ए सही होगा, ए विकल्प आएगा उत्तर में। यदि ए और आर दोनों सही लेकिन आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है तो बी होगा उत्तर, और ए सही किंतु आर गलत, सी होगा उत्तर। ए गलत आर सही, डी होगा उत्तर। अब आप लोग को इसके मुताबिक आंसर करना है। Warren Hastings ने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का गठन किया, Warren Hastings ने द्वैध शासन का अंत कर दिया। क्या होगा आंसर? बहुत लोगों ने आंसर दिया है ए, किसी ने दिया है बी। ए और बी के बीच में ही आंसर घूम रहा है। अब देखो, इसने डी भी दिया है। डी का कहना है कि ए गलत आर सही ना। चलिए मैं बताता हूं। सबसे पहली बात तो यह है कि Warren Hastings ने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का गठन किया था, तो हाँ ये सही है। कि दूसरा है कि Warren Hastings ने द्वैध शासन का अंत किया। क्या द्वैध शासन का अंत किया? Warren Hastings उस समय लीडर है, तो इसको भी क्रेडिट दिया जा सकता है। ये डिसीजन तो बड़ा डिसीजन है, लेकिन Warren Hastings भी उस दौर में क्योंकि लीडरशिप के पोजीशन में है तो इसको क्रेडिट दे सकते हैं। और यदि हम इसको क्रेडिट देंगे तो क्या होगा कि ये दोनों सही है, दोनों सही है इस आधार पर तो कोई डाउट नहीं है। लेकिन यदि दोनों सही है तो प्रश्न ये उठता है कि ये इसका कारण है क्या? क्या ये कि द्वैध शासन खत्म हो गया बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के गठन किए जाने का कारण है क्या? ये उत्तर है यस। कैसे? तो इस तरीके से कि जब द्वैध शासन चल रहा था तो बंगाल के नवाब को शासन के लिए निजामत की जिम्मेदारी दे दी गई और दीवानी किसने लिया? ईस्ट इंडिया कंपनी ने। ईस्ट इंडिया कंपनी ने दीवानी से रेवेन्यू की वसूली कैसे किया? उप दीवान के रास्ते, रजा खान और सिताब राय के सहयोग से। अब जबकि बंगाल का शासन कंपनी ने अपने हाथ में ले लिया, सारा शासन इनके हाथ में आ गया, तो इन्होंने रेवेन्यू की वसूली की पूरी जिम्मेदारी भी अपने हाथ में ले लिया। और जब रेवेन्यू की वसूली का पूरा का पूरा काम इनको करना है, तो इसलिए उन्होंने बंगाल में एक बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बनाया और उस बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के अंतर्गत फिर तमाम डिस्ट्रिक्ट्स बनाए जहां कलेक्टर के पोस्ट को पहली दफा कॉन्स्टिट्यूट किया गया। पूरे बंगाल के रेवेन्यू के मामलों का जो हाईएस्ट बॉडी था वो यही था, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी ने अब रेवेन्यू की वसूली की पूरी जिम्मेदारी अपने हाथ में ले लिया था। आंसर इज ए. आज की चर्चा अब यहीं खत्म होती है, लेकिन इसके पहले कि मैं चर्चा खत्म करूं, आपके सामने में ये रहा आज का क्वेश्चन मेंस का। इसी क्वेश्चन के ऊपर मैं कल के क्लास में चर्चा करूंगा। कल के क्लास में जो मैं चर्चा करूंगा वो इसी क्वेश्चन के आंसर की चर्चा करूंगा। आप लोग इसका आंसर लिखने का प्रयास करिएगा। इसके साथ ही मैं आपको दो बातें और बताता हूं। एक बात यह कि Unacademy में यदि आप Subscription नहीं लिए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए आर्टिकुलेट चैनल को, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, आप क्लासेस रेगुलरली करते रहेंगे। दूसरी बात यह है कि आप इनका ऐप डाउनलोड कर लीजिए। ऐप डाउनलोड कर लेने का एक फ़ायदा ये होगा कि इसके ऊपर कई तरह के Special Classes आते रहते हैं जिसके लिए आपको एडमिशन नहीं लेना पड़ता है। जैसे कि अभी ही पाँच बजे से लेके सात बजे के बीच में मेरा एक स्पेशल session हुआ जिसमें कि मैंने पार्टीशन ऑफ इंडिया के ऊपर दो घंटे का क्लास लिया। पार्टीशन ऑफ इंडिया के ऊपर वो दो घंटे का क्लास आप फ्री में सुन सकते हैं। वो निश्चित तौर पर आपके उस टॉपिक की तैयारी को ऐसा धार दे सकता है कि जिसके बाद आप कम से कम कॉन्सेप्चुअली बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे। किसी भी तरह के प्रश्न से आपको फिर डर नहीं लगेगा।
आप उस वीडियो को अकेले सुनने के लिए भी चाहे तो आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वो वीडियो सुन लीजिए। ऐसे कई सारे वीडियोस आते रहेंगे, मेरा भी आएगा, अन्य लोगों का भी आएगा। आपका चॉइस है आप किसे सुनना चाहते हैं। और यदि आप इसका कोर्स सब्सक्राइब करना चाहते हैं प्लस चैनल के लिए तो आपका स्वागत है, और मेरे कोड से भी आप उस कोर्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मेरा को, कोड है SIHANTA10। मेरे कोर्स आ, मेरे कोड से कोर्स सब्सक्राइब करेंगे तो आपको दस परसेंट का एक फी में भी राहत ऑफर किया जाएगा। इस कोर्स को इस कोड के साथ आप परचेज करें, मुझे इसकी सूचना मिल जाया करेगी। अगला पॉइंट यह है कि आप लोग आंसर लिखा करिए। आंसर लिखेंगे, धीरे धीरे लिखना सीख जाएंगे। छः महीने का समय देखते देखते बीत जाएगा और छः महीने में आप ये से वो हो जाएंगे। तो आप पर निर्भर करता है कि आपने कौन सा विकल्प चुना। आज के लिए बस इतना ही। आप सब लोग को नमस्कार, take care, bye bye, good night.